ऑलराइट गाइस, सो PHP की सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए आज एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट पे बात करने वाले हैं और वो है फाइल्स। फाइल्स का क्या मतलब होता है? आपने टेक्स्ट फाइल्स के बारे में सुना होगा, आप लोगों ने इमेज फाइल्स के बारे में सुना होगा, और तो और ये जो हम कोड कर रहे हैं यहाँ पर, ये सब लिख रहे हैं, ये भी तो फाइल ही है, ये किसी फाइल में ही स्टोर्ड है। तो हमारा जो Source कोड है वो एक टेक्स्ट फाइल है जिसके अंदर ये कैरेक्टर्स हैं और इसको हमारी PHP हमको इंटरप्रेट करके दे रही है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि फ़ाइल्स के साथ डील करेंगे और देखेंगे कि किस तरह से फाइल्स काम करती हैं PHP के अंदर। तो यहाँ पर मैं करूँगा क्या कि एक नई, अ, फाइल बनाऊँगा जिसका नाम मैं रखूँगा thirty four underscore files dot P H P और यहाँ पर एक इंट्रोडक्शन फाइल्स का पहले और उसके बाद हम लोग कुछ करेंगे। अगर आप लोगों ने गाइस ये playlist एक्सेस नहीं करी है बाय एनी चांस अभी तक, तो इसको कर लेना एक्सेस, क्योंकि यहीं पर सारी की सारी चीज़ें मैं बताने वाला हूँ। तो ये है हमारा वो फोल्डर जहाँ पर हम लोगों ने ये C W H P H P बनाया था। ये हमारा एक प्रोजेक्ट था और यहाँ पर हमने बहुत सारी फाइल्स रखी हुई थी। मैं अपना जैम्प स्टार्ट कर लेता हूँ। अभी के लिए सिर्फ अपाचे सर्वर स्टार्ट करूँगा, माई सीक्वल स्टार्ट नहीं करूँगा क्योंकि डेटाबेस के साथ अभी मैं बिल्कुल भी डील नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने अपाचे को स्टार्ट कर लिया है और यहाँ पर मैं अपने गूगल क्रोम में आने के बाद अपनी ये जो index of C W H P H P वाली ये जो मैंने, आ, बुकमार्क करी थी लोकेशन, इसको मैं खोल लूँगा। इनफैक्ट ये मेरा प्रोजेक्ट है जिसका नाम C W H P H P है और इसमें बहुत सारी फाइल्स हैं। तो ये हमको index of C W H P H P करके इस तरह से इसलिए दिखा रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पर कोई index dot P H P या index dot H T M L नाम की फाइल नहीं बनाई। अगर मैंने बनाई होती तो क्या होता, अगर मैंने बना ली होती यहाँ पर वो फाइल तो वो फाइल दिखाई देती। एक बहुत ही पुरानी ट्रिक आप लोगों को बताता हूँ, थोड़ा सा ऑफ टॉपिक जा रहा हूँ लेकिन एक पुरानी ट्रिक बताता हूँ कि अगर जैसे इंडेक्स ऑफ बाजीगर आप लिखो यहाँ पर तो आपको जो है मूवी मिल जाती है। देखो यहाँ पर index of Baazigar, index of, तो ये साइटें जो है ये PHP में बनी हुई हैं और यहाँ पर देखो ये क्या करती हैं कि सर्वर का ये जो लोकेशन है ये इंडेक्स हो गई होती है और यहाँ पर आप लोगों को सारी की सारी जो फाइल्स हैं इनके सर्वर पर वो मिल जाती हैं। और ये मूवी डाउनलोड करने की ट्रिक हुआ करती थी पहले, बहुत इफेक्टिव। अब तो बहुत सारी जो वेबसाइट्स हैं वो लोग ये ट्रिक जो है इन्होंने डिसेबल कर दिया है, प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया है और ये, अ, काम नहीं करती है। लेकिन इंडेक्स ऑफ करके अगर आप लिखोगे इस तरह से तो आप लोगों को बहुत सारी वेबसाइट के कंटेंट मिल जाएंगे। ये सब गेम्स के लिए भी काम करता है। अगर आप लोगों को ये ट्रिक कैसी लगी मुझे बताना ज़रूर कमेंट में। थोड़ा सा ऑफ टॉपिक है और मैं ऑफ टॉपिक जा जाके ये ट्रिक्स आपको बीच बीच में बताया करूँ या नहीं ये भी मुझे बताना। चलो कोई बात नहीं, बहुत ऑफ टॉपिक हो गया। अब यहाँ thirty four underscore files dot P H P अगर मैं खोलूँ तो आप लोग देखो यहाँ पर ये फाइल में मैंने कुछ किया नहीं है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि इस फाइल को PHP लिखकर जो है इस तरह से इसके अंदर कंटेंट डाल दूंगा, ओपनिंग क्लोजिंग PHP tag डाल दूंगा। अब मैं यहाँ पर करूँगा क्या कि मैं एक फ़ाइल को रीड करूँगा और यहाँ पर मैं एक फ़ाइल बनाता हूँ जिसका नाम मैं रखूँगा file dot T x T. उसका नाम कुछ भी हो सकता है, इनफैक्ट फाइल को फाइल नहीं कुछ और रखता हूँ इसका नाम, वरना आप लोग कहीं कंफ्यूज ना हो जाओ। वैसे आप लोग कंफ्यूज होते नहीं हो। My file dot T X T रख देता हूँ, ठीक है, कुछ भी हो सकता है नाम उसका। और इसके अंदर लिख देता हूँ this is the best file on this planet, ठीक है, and I can I can and I am in love with this file. मतलब कुछ भी लिख दो यार, इसको मीनिंगफुल होने का क्या ही हुआ है। अगर मैं कुछ जिबरिश भी डाल देता इस तरह की तब भी क्या प्रॉब्लम थी। चलो अब यहाँ पर थर्टी फोर अंडर्स को फाइल जो है इसको रीड करने की निंजा टेक्निक बताता हूँ। इनफैक्ट निंजा टेक्निक नहीं है, वो टेक्निक है सिर्फ। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि रीड फाइल करूँगा, लिखूँगा यहाँ पर dollar A is equal to read file और इसके बाद इस फाइल का नाम my file dot T X T, और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, लिखूँगा एको डॉलर ए, और इतना करने के बाद मैं यहाँ पर देखो इसको रिलोड करूँगा, ये देखो क्या लिख कर आ रहा है, this is the best file on this planet and I am in love with this file. और इसके बाद यहाँ पर ये सेवेंटी भी लिख कर आ रहा है, और आप लोग सोचोगे यार ये सेवेंटी क्या है, तो यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ ये सेवेंटी क्या है। देखो अगर मैं इसके पेज सोर्स पे जाऊँ, व्यू पेज सोर्स करूँ, right click view page source, यहाँ पर पता नहीं क्यों नहीं दिखा रहा था अभी थोड़ी देर पहले पेज सोर्स, लगता है मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया था इसलिए नहीं दिखा रहा था। हाँ ठीक है, तो ये देखो I am, this is the best file on this planet and I am in love with this file और सेवेंटी। अब आप लोग ये कह रहे होगे कि ये सेवेंटी क्या है, तो मैं आपको बताता हूँ ये सेवेंटी क्या है। अच्छा अगर मैं आप लोगों से कहूँ कि गेस करो ये सेवेंटी क्या है, तो क्या आप लोग गेस कर पाओगे? सिर्फ गेस करना, वीडियो आगे देखकर नीचे कमेंट मत करना, गेस करना सिर्फ, और जो भी गेस होता है गलत भी होता है तो मुझे बताना, जितने लोग गेस करेंगे एक एक दिल सबको दिया जाएगा। अब यहाँ पर देखो आप लोग रोक रोक सकते हो इस वीडियो को अगर गेस कर रहे हो तो, लेकिन मैं अभी बताने जा रहा हूँ कि ये सत्तर क्या है। ये सत्तर है नंबर ऑफ कैरेक्टर्स रेड, यानी कि इसने कितने कैरेक्टर्स रीड किए। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर टी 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 लिख दूँ, यानी कि तीन कैरेक्टर्स मैंने और ऐड कर दिए इसमें, रिलोड करूँगा तो देखो यहाँ पर तिहत्तर कैरेक्टर्स इसने रीड किए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सेवेंटी थ्री आ गया है। तो अब आप लोग कहोगे यार ये तो बड़ी दिक्कत की बात है, यहाँ पर ये नंबर ऑफ कैरेक्टर्स क्यों दिखा रहा है, मुझे चाहिए ही नहीं नंबर ऑफ कैरेक्टर्स। तो मैं आपको बताता हूँ, अगर आपको नहीं चाहिए नंबर ऑफ कैरेक्टर्स तब आप इसको कर दो कमेंट आउट, सिर्फ रीड फाइल कर दो, क्योंकि रीड फाइल क्या करता है, ऑटोमेटिकली एक फाइल को रीड करके उसके कंटेंट को आउटपुट बफर में पटक देता है। क्या करता है, आउटपुट बफर में पटक देता है। पटक देता है मतलब, मतलब चिपका देता है इस तरह से। देखो लोड करूँगा तिहत्तर चला गया, ठीक है। तो अगर आप लोग चाहते हो कि ये कुछ रिटर्न ना करे इस तरह की वैल्यू तिहत्तर, सत्तर, पचहत्तर, अठहत्तर या चार सौ बीस, तो आप लोग इसको रिलोड कर लो। और उससे पहले आपको क्या करना पड़ेगा कि यहाँ पर सिर्फ रीड फाइल को रन करना पड़ेगा और कोई एको वगैरह की ज़रूरत नहीं है। और अगर आप dollar A is equal to read file करते हो सिर्फ अगर, तब भी कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। एज लॉन्ग एज आप एको नहीं कर रहे हो, आपका जो कंटेंट है वो बिल्कुल सही सही यहाँ पर आपका आ जाएगा। देखो मैं इसको भी रिलोड करूँगा, ये देखो मेरा कंटेंट यहाँ पर आ गया है।
ठीक है, तो आई होप कि ये चीज़ क्लियर हो गई होगी आप लोगों को, बट मैं चीज़ों को सिंपल रखते हुए इसको ऐसे रीड फाइल करूँगा और ऑब्वियसली चल रही है। ठीक है, तो फाइल क्या होती है हमारी फ़ाइल, यहाँ पर जैसे कि मैंने यहाँ पर my file dot T X T बनाई है और यहाँ पर पी एच पी फाइल्स भी बनाई हैं, जो टेक्स्ट फाइल्स हैं उनको अगर आपको डील करना है पी एच पी में तो आप लोग रीड फाइल फंक्शन का यूज़ कर सकते हो। अब एक बात आप लोगों को बता सकता हूँ कि रीड फाइल फंक्शन तब यूज़ किया जाता है जब सिर्फ आप लोगों को एक फ़ाइल को ओपन करके उसके कंटेंट को रीड करना है, और ये एक बहुत कॉमन यूज़ केस है। आप ऐसा बहुत बार करोगे कि एक फ़ाइल खोली, उसके कंटेंट को रीड किया, ये चीज़ बहुत सारे लोग करते हैं और बहुत बार करते हैं। इसलिए जो हम ट्रेडिशनल वे है एक फ़ाइल को ओपन करने का पीएचपी में और उसके बाद एफ ओपन टाइप के फंक्शंस को इस्तेमाल करने का और फिर उसके बाद मोड स्पेसिफाई करने का, वो सारी चीज़ें अगर आप लोग उनसे बचना चाहते हो और सिर्फ कंटेंट लेके उसको इस्तेमाल करना चाहते हो तो रीड फाइल जो है ये एक कन्वीनियंस फंक्शन है। और अभी मैं जो है ये रीड फाइल को आ, इसी के बारे में बताऊंगा अभी रीड फाइल के बारे में, और आने वाली वीडियोस में हम लोग देखेंगे कि किस तरह से हम लोग मोड्स जो होते हैं फाइल ओपनिंग के वो उनके साथ डील करेंगे, कौन कब कौन सा मोड यूज़ करना है, एफ गेट्स क्या है, और भी बहुत सारे फाइल के फंक्शंस होते हैं जो कि आप लोगों को ध्यान में रखने पड़ेंगे। वो सब चीज़ें जो है हम आने वाले वीडियोस में देखेंगे। चलो ये तो बहुत सिंपल जो यूज़ केस था वो हो गया। ठीक है, अब मैं यहाँ पर एक काम करने वाला हूँ। मैं यहाँ पर करूँगा क्या कि एक इमेज फाइल को लेकर आऊँगा। तो कोई इमेज फाइल यहाँ पर लेकर आता हूँ और मैं यहाँ पर अपने कंप्यूटर से कॉपी कर रहा हूँ एक इमेज फाइल जिसका नाम है hey machine learning logo dot P N G. In fact इसका नाम one dot P N G कर देता हूँ ताकि ईजिली आप लोगों को आ, ये फाइल दिखे। One dot P N G कर दिया मैंने। अब यहाँ पर आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ कि अगर मैं रीड फाइल यूज़ करूँ one dot P N G के लिए तब क्या होगा। अगर मैं वन डॉट पी एन जी के लिए रीड फाइल यूज़ करूँ तो मैं इसको रिलोड करूँ तो देखो यहाँ पर इसने मुझे ये जो कंटेंट था इसको टेक्स्ट के रूप में इंटरप्रेट कर लिया और यहाँ पर मुझे इसने ये दिखाया। देखो अगर मैं इसको व्यू पेज सोर्स भी करूँ तो ये देखो ये कंफ्यूज हो गया एकदम और ये कह रहा है कि यार पता नहीं किस मुसीबत में मैं आ गया हूँ। और यहाँ पर इसने बाइनरी फाइल को टेक्स्ट के तौर पे रीड करने की कोशिश करी और नतीजा आपके सामने है। एक चीज़ यहाँ पर इंटरेस्टिंग ये नोट करने वाली कि मुझे यहाँ पर एरर नहीं मिला, और एरर इसलिए नहीं मिला क्योंकि मैंने इस फाइल को टेक्स्ट मोड में खोला और लिटरली अगर टेक्स्ट मोड में देखा जाए तो इस फाइल के अंदर ये कंटेंट है जो ये डिस्प्ले करने की कोशिश कर रहा है। हालांकि गूगल क्रोम इसको इंटरप्रेट नहीं कर पा रहा है, ये जो डिस्प्ले करने की कोशिश कर रहा है उसको गूगल क्रोम दिखा नहीं पा रहा है। लेकिन अगर मैं कोई एच टी एम एल फाइल लूँ, जैसे कि मान लो मैं यहाँ पर एक एच टी एम एल फाइल बना लूँ, उसका नाम मैं रखूँ file dot H T M L, और उसमें मैं सबसे पहले एक बॉयलर प्लेट लगा दूँ और यहाँ पर मैं डिव डॉट कंटेनर लिख दूँ और उसके बाद मैं यहाँ पर लिख दूँ दिस इज़ अ पैराग्राफ, और ये चीज़ मैं एच वन के अंदर डालना चाहूँगा।
This is a paragraph और मैं सिंपल सा एक एच पेज बना रहा हूँ, बस आप मतलब समझ जाओ भावनाओं को मेरी। मैं यहाँ पर एक पैराग्राफ बनाऊंगा और यहाँ पर लॉरम 344 कर दूंगा, कुछ सैम्पल टेक्स्ट आ जाएगा। अगर मैं इस file dot H T M L को डिस्प्ले कराना चाहता हूँ तो मैं इसको यहाँ पर लिख देता हूँ file the best file website on the planet. तो मान लो कि मैं डायनामिकली इस फाइल को रीड करके और यहाँ पर डिस्प्ले कराना चाहता हूँ, तो ये जो थर्टी फोर अंडरस्कोर फाइल है मैं इसके अंदर डाल दूंगा रीड फाइल और उसके बाद मैं लिख दूंगा file dot H T M L and obviously semicolon. तो ये मैं अगर करूँगा तो आप लोग देखो इसने क्या किया कि ये फाइल एज इट इज़ लेकर right click view page source और ये देखो इसने ये फाइल को एज इट इज़ लेकर यहाँ पर डिस्प्ले करा दिया है। तो अगर आप किसी टेम्पलेट को इस्तेमाल करना चाहते हो PHP के विदिन, तो आप लोग क्या कर सकते हो कि एक फ़ाइल को रीड करके और रीड फाइल रन कर दोगे तो वो जो कंटेंट है एज इट इज़ आपका थ्रो कर देगी आउटपुट बफर में PHP, ठीक है। सो ये था हमारा फाइल्स के साथ डील करना और फाइल का इंट्रोडक्शन। आने वाले वीडियोस में और डेप्थ में देखेंगे और डिटेल में देखेंगे फ़ाइल क्या है, फ़ाइल को क्यों यूज़ करना है, किस तरह से आ, कौन सा मोड यूज़ होता है, क्यों कोई मोड को यूज़ किया जाता है फ़ाइल के रीड राइट, ये सारी की सारी चीज़ें हम लोग देखेंगे, ठीक है। गाइस अगर आप लोगों ने अभी तक ये playlist को एक्सेस नहीं करा है तो काइंडली इस playlist को ज़रूर एक्सेस कर लेना, क्योंकि यहीं पर मैंने सारी की सारी चीज़ें जो है बता रखी हैं। अब PHP के अंदर बहुत सारे लोग प्रोजेक्ट्स मांग रहे हैं, लेकिन मैं यहाँ पर सबसे पहले क्या कर रहा हूँ, जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनको क्लियर कर रहा हूँ और उसके बाद प्रोजेक्ट्स भी आएंगे इस playlist में। मैं आप लोगों को ये बात बताना चाहता हूँ। तो जल्दीबाजी में अगर बहुत सारे लोग रिक्वेस्ट करेंगे कि ये वाला प्रोजेक्ट ला दो, वो वाला प्रोजेक्ट ला दो, तो मेरे लिए डिफ़िकल्ट हो जाता है। लेकिन मैं आप लोगों को एक बात की एश्योरिटी दे सकता हूँ कि इस प्रोजेक्ट को बहुत अच्छी तरह स्ट्रक्चर करूँगा और आप लोग शुरू से आखिर तक पेशेंस के साथ देखो। एक घंटे में, एक दिन में या फिर इवन दो दिन में भी पूरी PHP एक बिगिनर नहीं सीख सकता, जिसने कभी PHP जाना भी नहीं है क्या होता है, और वो कोशिश करे एक दो दिन में सीख लेना और वेबसाइट्स बना लेना बहुत मुश्किल होगा। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि पेशेंस आप लोग रखें और पेशेंस के साथ वीडियोस को देखें। मैं बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करूँगा गाइस अगर आप लोग इन वीडियोस को लाइक भी करते चलें देखने के साथ साथ। इससे क्या होता है, सबसे पहले तो मेरा मोटिवेशन बढ़ता है इस तरह के फ्री वीडियोस आप लोगों के लिए लाने के लिए, और उसी के साथ साथ यूट्यूब को भी पता चलता है कि ये वीडियो अच्छा है और वो कंटेंट को और पुश करता है। लेट्स बी ऑनेस्ट यार। तो अगर आप लोग लाइक करेंगे तो काफ़ी फ़ायदा होगा। सो इस वीडियो को लाइक करना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.